Hey hello guys, मैं हूं ज्योति विश्वकर्मा, आपकी होस्ट, और स्वागत करती हूं आप सभी का NavBharat डिजिटल में। दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि कोरोना वायरस ने देश में हाहाकार मचा दिया था, लेकिन उसके बाद ब्लैक फंगस ने भी देश में तबाही मचा दी थी। लेकिन अब आपको बता दूं कि एक नया संकट देश में पैदा हो गया है। जी हाँ दोस्तों, आपको बताना चाहूंगी कि ब्लैक फंगस के बाद कोरोना वायरस से ठीक हुए मरीजों में अब एवैस्कुलर नेक्रोसिस यानी कि Bone Death के नए मामले देखने को मिल रहे हैं। आपको दोस्तों यहाँ पे बताना चाहूंगी कि Bone Death जो है इसमें लोगों के शरीर की हड्डियां गलने लग जाती है। तो आइए जानते हैं इस वीडियो में Bone Death के बारे में।
एक तरफ कोरोना वायरस की दूसरी लहर भारत में कहर बरपा चुकी है, तो वहीं दूसरी ओर कोविड रिकवरी के बाद हो रहे कॉम्प्लिकेशंस में लगातार बढ़ोतरी हो रही है। म्यूकोरमाइकोसिस यानी कि ब्लैक फंगस, नई डायबिटीज, ब्लड प्लेटलेट्स, दिल, फेफड़ों और पल्मोनरी से जुड़ी दिक्कतें और साथ ही लंबे समय तक कोविड के लक्षणों का रहना देश भर में चिंता का विषय बन गया है। अब डॉक्टर्स के सामने कोविड रिकवरी से जुड़ी Bone Death नाम की नई जानलेवा मुसीबत आ गई है। रिपोर्ट्स के अनुसार मुंबई के हॉस्पिटल के डॉक्टरों ने देखा है कि एवैस्कुलर नेक्रोसिस के कुछ मामले, जिन्हें आमतौर पर Bone Death के रूप में भी जाना जाता है, कोरोना वायरस से ठीक हुए मरीजों में देखा जा रहा है। हालांकि इस वक्त एक्सपर्ट्स इस मामले में लगातार स्टडी भी कर रहे हैं, लेकिन अब तक इसे कोविड के बाद होने वाली गंभीर बीमारी मानी जा रही है, जो कि चिंता का विषय भी है। डॉक्टर्स का दावा है कि एवैस्कुलर नेक्रोसिस इस वक्त उन रोगियों में देखा जा रहा है जो कि कुछ महीनों पहले ही कोरोना वायरस से ठीक हुए हैं और इसलिए इसका एक क्लासिक पोस्ट कोविड जटिलता होने का अनुमान भी लगाया गया है। इस नए स्वास्थ्य मुद्दे के अब तक कम से कम तीन मामले सामने आए हैं। इन सभी रोगियों की उम्र चालीस वर्ष से कम थी और ये सभी डॉक्टर थे, जिनकी फीमर हड्डी में गंभीर दर्द दर्ज होने के बाद Bone Death का निदान किया गया था और इलाज के लिए हॉस्पिटल भी भेजा गया था। Bone Death के ये सबसे पहले मामले हैं जो सामने आए हैं। डॉक्टर्स अब चिंतित है कि ये देखने के लिए कि ये नए पोस्ट कोविड बीमारी कितना गंभीर रूप ले सकती है। ब्रिटिश मेडिकल जर्नल में प्रकाशित एक शोध में अब एवैस्कुलर नेक्रोसिस को लंबे समय तक रहने वाले कोविड के लक्षण के रूप में उजागर किया गया है। एवैस्कुलर नेक्रोसिस को हड्डी के ऊतकों की मृत्यु के रूप में भी जाना जाता है। ये एक ऐसा रोग है जो हड्डी तक पर्याप्त खून न पहुंचने की वजह से होता है, जो आमतौर पर फीमर या कूल्हे की हड्डी में होता है। खून की आपूर्ति न होने के कारण हड्डी के ऊतक मर जाते हैं और ढह जाते हैं, जिससे नेक्रोसिस हो जाता है। हाल ही में सामने आए मामले कूल्हे की हड्डी के थे, लेकिन नेक्रोसिस शरीर के किसी भी हड्डी में हो सकता है। इस बीमारी की शुरुआत स्टेज में किसी भी तरह के लक्षण नजर नहीं आते हैं, लेकिन जब व्यक्ति प्रभावित जोड़ पर भार डालता है तो गंभीर दर्द हो जाता है। एवैस्कुलर नेक्रोसिस एक गंभीर स्थिति हो सकती है क्योंकि इसमें हड्डी ठीक से काम नहीं कर पाती है, जिसका असर जोड़ों पर पड़ता है। इस वक्त एक्सपर्ट्स कोविड नाइनटीन रिकवरी के बाद लंबे समय तक होने वाले कई कॉम्प्लिकेशंस पर स्टडी कर रहे हैं, जिनमें Bone Death भी शामिल है।
तो दोस्तों, Bone Death को लेकर क्या है आपकी राय, कमेंट सेक्शन में बताना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स यूं ही मिलते रहें। Thank you.